पिछले वीडियो में हमने बात किया था जिगट पाउडर के बारे में और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जोस पाउडर के बारे में कि क्या है ये जोस पाउडर और क्या काम करती है हमारी अगरबत्तियों में। टॉपिक में जाने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि अगरबत्ती business से रिलेटेड ऐसी कुछ इन्फॉर्मेशन आपको देते रहता हूं। तो हेलो गाइस, मैं हूं Manish और हम बात करते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। तो ये सामने हम रखे हुए हैं जोस पाउडर और ये कुछ जोस पाउडर से बनी हुई रॉ अगरबत्ती और साथ में हम टेस्टिंग के लिए रखे हैं पानी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जोस पाउडर के बारे में। जैसा कि आप सामने ये देख पा रहे होंगे, तो ये है हम रखे हुए हैं जोस पाउडर। और जोस पाउडर एक्चुअल में ये एक तरीके का गमिंग पाउडर है जो कि अभी फ़िलहाल अगरबत्तियों में काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। जो पिछले दो तीन सालों से अगर काम कर रहे होंगे तो उनको काफ़ी मालूम ही होगा जोस पाउडर के बारे में, और जो अभी नए होंगे उनको मेरे ख्याल से मालूम नहीं होगा। और कई सारे जो है कमेंट्स आते हैं कि जोस पाउडर क्या है, जिगट पाउडर क्या है, ग्वारगम क्या है। तो जिगट पाउडर के बारे में आगे मैंने वीडियो बनाया हुआ है, तो आप प्लीज़ जाके उसे देख सकते हैं। और अभी हम जानेंगे जोस पाउडर के बारे में और आने वाले टाइम में हम ग्वारगम पाउडर के बारे में भी जानेंगे। तो पहले जोस पाउडर के बारे में बात करते हैं। जोस पाउडर भी एक तरीके का गमिंग पाउडर है और ये इसकी कॉन्सन्ट्रेंसी काफ़ी अच्छी होती है, मतलब काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है और ज़्यादातर जो है अगरबत्तियों में ये यूज़ की जाती है। जैसा कि ये स्टिक मैंने रखा हुआ है, ये जोस पाउडर से बनी हुई है और किस तरीके का ये चीज़ों का यूज़ करके इसे बनाया जाता है, तो इसके बारे में कुछ ज़्यादा डिटेल्स तो मैं नहीं दे पाऊँगा, लेकिन कुछ कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसको यूज़ करके इसे बनाया जाता है। जैसे कि आ, कुछ गमिंग टाइप की पेड़ों से निकलने वाली बीजों का इसमें यूज़ किया जाता है। कभी-कभी आप देखे भी होंगे कि अगर क्वालिटी आपकी आ, सही क्वालिटी के अगर जोस पाउडर ना मिले तो उसमें कुछ-कुछ चीज़ें मिलती होंगी आपको स्क्रीनिंग करने पर, जैसे कोई पेड़ों का बीज हो गया या फिर और कोई चीज़ें, पाउडर्स जो लकड़ी के टुकड़े होते हैं, छोटे-छोटे टुकड़े, वो भी आपको कभी-कभी मिले होंगे या फिर कोई दाने जैसी चीज़ें आपको मिली होगी। तो इन सारी चीज़ों का यूज़ करके इसे बनाया जाता है। और बीजों में ज़्यादातर ही मान के चलिए कि एक दो एग्जांपल आपको देता हूँ। एक करण जो पेड़ होती है, बहुत बड़ी पेड़ होती है, उसके बीजों का यूज़ किया जाता है। बबुल, जो बबुल आप जानते ही होंगे, तो उनके बीजों का यूज़ किया जाता है, मतलब पाउडर उसको बना के ग्राइंड किया जाता है। तो इस तरीके से बनता है जोस पाउडर। और दूसरी चीज़ हम बात करेंगे कि जोस पाउडर से बनी अगरबत्ती की डिमांड क्यों सबसे ज़्यादा होती है। जैसा कि आप देखे भी होंगे और सुने भी होंगे कि हमें प्योर जोस का स्टिक चाहिए, मतलब जो रॉ स्टिक जो खरीदते हैं उनकी ये डिमांड होती है कि हमें प्योर जोस वाली स्टिक चाहिए। आप भी अगर रॉ अगरबत्ती का काम करते होंगे तो आप भी प्योर स्टिक, प्योर जोस में ही बनाते होंगे अगरबत्ती, क्योंकि इसकी डिमांड काफ़ी अच्छी होती है और इसकी मान के चलिए जो क्वालिटीज़ होती है वो भी काफ़ी अच्छी होती है। और आ, जब हम इसे डिपिंग के प्रोसेस में लेके चलते हैं, मतलब परफ्यूमिंग करते हैं, तो इसका रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा मिलता है। और इस पाउडर्स में बनी हुई अगरबत्ती में कोई शिकायतें आपको देखने को नहीं मिलती। जैसे कई कई पाउडर्स हम यूज़ करते हैं, मतलब जो लो ग्रेड की पाउडर्स होती है उसमें अगरबत्ती बनने के तो बन जाती है, लेकिन 10 दिन 15 दिन में वो अगरबत्ती पूरी की पूरी तरह झड़ जाती है। मतलब परफ्यूमिंग डिपिंग करने के बाद भी वो पैकेट में रखे रखे वो झड़ जाती है, मतलब उसकी जो चारकोल की मात्रा होती है वो निकल के पैकेट में ही चली जाती है। तो इसकी भी हम कुछ स्टिक जो है निकाल के ट्रायल करते हैं कि इसमें जो इसकी कॉन्सनट्रेसी है, मतलब जो चिपकने की शक्ति है वो कितनी अच्छी है। तो ये कुछ स्टिक मैं रख लिया हूँ, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। और जैसा कि कोई शिकायत होता है तो स्टिक झड़ने का या फिर मशीनों में चलने में बॉन्डिंग सही तरीके से नहीं होने का, तो वो सब चीज़ें जो पाउडर के नहीं होने से ही होती है। मतलब अगर आप रेडीमेड प्रीमिक्स ख़रीदते होंगे तो ज़्यादातर कॉस्ट बचाने के चक्कर में उन लोग गलत पाउडर का इस्तेमाल करते हैं, जिसके कारण से हमें प्रॉब्लम्स ज़्यादातर होती है प्रीमिक्स पाउडर के अंदर। तो जब भी आप प्रीमिक्स पाउडर ही खरीदें, हालांकि आपको थोड़ा एक या दो रुपया महंगा पड़े, दो चार रुपये महंगा पड़े, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप उनसे बोलिए कि हमें प्योर जोस का ही प्रीमिक्स चाहिए, तो आपको मशीन चलाने में भी आसानी होगी और आपका प्रोडक्शन भी अच्छा होगा और जो भी प्रोडक्ट आपका बनेगा, जो भी स्टिक आपकी बनेगी वो अच्छी क्वालिटी में बनेगी। और उसके बाद जो है हम इसको टेस्ट करके भी देखते हैं। जैसा कि ये सामने देख देख रहे होंगे, ये मिनिमम इनकी साइजेस जो होती हैं वो 60 एम एस में होती है, मतलब सबसे बारीक जो चीज़ें होती है वो 60 एम एस में कहलाती हैं। तो और इसका जो कलर है वो हमारी ब्राउन, जो ब्राउन होती है उनसे थोड़ा सा लाइटेड कलर में है, मतलब हल्का लाल आप मान सकते हो इसे। और इनका जो देखे होंगे कि इनका जो बैग होता है वो रेड कलर की बैग होती है, रेड कलर की बैग में ये आती है और उसमें एड्रेस मेंशन हो, हुआ होता है कि मेड बाय वियतनाम। और जब भी आप जोस पाउडर परचेस करें, कहीं से भी करें, तो वियतनाम बेस्ड ही होनी चाहिए, क्योंकि वहाँ की पाउडर्स में क्वालिटी अच्छी होती है। तो ये इसे हम ये बॉइल्स रखे हुए हैं, इसमें थोड़ा सा पानी में रखा हुआ हूँ। इसको गमिंग आप देखिए कि इसकी गमिंग किस तरीके से रहती है। तो ये थोड़ा सा हम पानी में इसे डाल लेते हैं। थोड़ा सा पानी भी यूज़ करने पर ये आपस में देखिए आप इसकी गमिंग आपको दिख रही होगी।
ये पाउडर काफ़ी अच्छी होती है और आप जैसा कि देख रहे हैं कि पूरी की पूरी हाथ में मेरी फिसलन हो चुकी है, मतलब उंगलियों में बिल्कुल भी एक रफ नहीं है, मतलब पूरा आप जैसे देख रहे हो इसकी कॉन्सेंट्रेंसी कैसे दिख रही है ये। तो ये होती है जोस पाउडर की पहचान। जैसा कि देख रहे हो आप कितना लंबा ये इसका थिकनेस जो है निकला हुआ है। ये एक चीज़ और आप देखिए, इसमें जो गमिंग होती है वो इस तरीके से होनी चाहिए। अगर आप और कहीं से जोस पाउडर और कोई कंपनी से भी ख़रीदते होंगे तो ये टेस्टिंग आप हाथ से ज़रूर कर लें। जहाँ परचेस कर रहे हैं वहीं से थोड़ा सा आप चुटकियों में निकालें, चुटकियों में निकालने के बाद हल्का सा पानी डालें और चेक कर लें। आपको उसी टाइम में आपको इसकी क्वालिटीज़ पता लग जाएंगी कि एक्चुअल में ये जोस पाउडर सही है कि नहीं है। तो इस तरीके से आप चेक भी कर सकते हैं। ये पूरी तरीके से मेरे हाथ में लगा हुआ है जैसा कि आप देख रहे हो। तो ये होती है जोस पाउडर की पहचान। और ज़्यादातर अभी पूरी अगरबत्ती इंडस्ट्री में जोस पाउडर का ही इस्तेमाल होता है और प्योर जोस की स्टिक ही चलती है, क्योंकि इसमें एक चीज़ की खासियत है जो कि आपके स्टिक को बॉन्डिंग प्रॉपर तरीके से ये करता है। और दूसरी चीज़, आप भी जो भी परफ्यूमिंग आप करते हो तो वो परफ्यूमिंग लॉन्ग टाइम ही रहती है, मतलब परफ्यूम आपका लंबे समय तक वो टिके रहता है, आपका परफ्यूम लेस नहीं होता और जल्दी से डल नहीं होता, वो कंटिन्यू उसमें लगे रहता है। तो ये होती है जोस पाउडर की खासियत। और जब भी आप अगरबत्ती प्रीमिक्स पाउडर बनाएं या फिर ख़रीदें तो जोस पाउडर से, जोस पाउडर से बनी हुई या फिर जोस पाउडर के ज़रिए से ही बनाएं। अब इसके साथ तो कुछ करते बन नहीं रहा है क्योंकि अब हाथ वगैरह धोना ही पड़ेगा, ये निकल ही नहीं रही है, इतनी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है इसमें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा हो। मिलते हैं अगले कुछ नए टॉपिक्स में नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।